Good morning everyone, word power series के आज आठवें वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हमारे पास पहला वर्ड क्या है? प्रोस्क्राइब। प्रोस्क्राइब काफ़ी सिमिलर है प्रेस्क्राइब से, कंफ्यूज मत कीजिए उससे। प्रोस प्रोस्क्राइब का मतलब बिल्कुल उल्टा होता है प्रेस्क्राइब का जो मतलब होता है उससे। इसका मतलब होता है बैन करना या प्रोहिबिट करना, मना करना, निषेध करना। लिखा हुआ रहता है ना रेस्टोरेंट के बाहर या फिर किसी ऑफिस के बाहर स्मोकिंग प्रोहिबिटेड, तो ये वही वाला प्रोहिबिटेड का मतलब क्या हो जाएगा? प्रोस्क्राइब्ड है वो चीज़, यानी कि मना है पूरी तरह से। जैसे कि एक सेंटेंस देखिए, they are proscribed by federal federal law from owning guns. मतलब फेडरल कानून के हिसाब से उन लोगों को क्या किया, मना किया गया है कि वो लोग बंदूक नहीं रह सक रख सकते हैं अपने पास। जैसे देखो ये इमेज से क्लियर है, ये इमेज क्या बता रहा है कि स्मोकिंग जो है यहाँ पे प्रोस्क्राइब्ड है या नहीं तो प्रोहिबिटेड है। प्रोस्क्राइब का मतलब बिल्कुल वही है जो प्रोहिबिटेड का मतलब है, मना किया जाना, निषेध किया जाना। नेक्स्ट वर्ड इससे सिमिलर क्या है? प्रेस्क्राइब। प्रेस्क्राइब मतलब क्या होता है? डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर आपको मेडिसिन प्रेस्क्राइब करता है और जो पेपर देता है, पर्ची देता है, उसको क्या कहते हो? प्रेस्क्रिप्शन। तो वो प्रेस्क्रिप्शन होता है और डॉक्टर आपको मेडिसिन प्रेस्क्राइब करता है। इसका मतलब क्या करता है? रिकमेंड करता है, एडवाइस करता है कि ये लीजिए, ये मेडिसिन लीजिए। तो doctor prescribed some medicine and told her to have a week's rest. ठीक है, कुछ मेडिसिन भी प्रेस्क्राइब किया और एक वीक का रेस्ट लेने के लिए भी बोला। तो ये जो डॉक्टर हैं ये क्या कर रहे हैं? मेडिसिन आपको प्रेस्क्राइब कर रहे हैं। तो ये प्रेस्क्राइब है, इसमें रिकमेंड किया जाता है। वो पहला वाला वर्ड प्रोस्क्राइब था, उसमें मना किया जाता है। किसी चीज़ के लिए प्रोस्क्राइब किया जाए तो वो चीज़ नहीं लेना है, किसी चीज़ के लिए प्रेस्क्राइब किया जाए तो वो चीज़ लेना है, ये रिकमेंड किया गया है। क्लियर? आगे बढ़िए। Pare, P A R E, pare. Pare मतलब होता है ट्रिम, काटना, हटाना। जैसे कि डायरेक्ट मतलब क्या, लिटरल मतलब क्या निकलेगा? Pare your finger nails regularly, अपने फिंगर के नेल्स को रेगुलरली ट्रिम किया कीजिए, काटा कीजिए। इसका एक फिगरेटिव सेंस भी होता है, जैसे कि धीरे धीरे कम करने के सेंस में क्या हो जाएगा? The training budget has been pared back to a minimum. उसका जो बजट था, उस ट्रेनिंग का बजट, उसको क्या किया, धीरे धीरे कम करके एक छोटा सा अमाउंट में तब्दील कर दिया गया। पहले बहुत ज़्यादा लगता था, वो बजट को कम कर दिया गया है। पेयर्ड बैक का मतलब हो गया है धीरे धीरे कम करना। तो लिटरल और फिगरेटिव दोनों मतलब लेते हुए चलिए। इससे सिमिलर वर्ड क्या हो जाएगा? जैसे देखो ये इमेज से क्लियर है, ये देखो ये क्या किया जा रहा है, काटना, छीलना, ट्रिम करना। ट्रिम करने का सेंस है ना, तो आलू को यहाँ पे छीला जा रहा है, ये इसका डायरेक्ट लिटरल मतलब है। तो ये था pare, P A R E. इसी से मिलता जुलता वर्ड क्या है? पेयर। ये तो आपको पता ही है, pair of socks, pair of something, जोड़ा जिसको कहते हो, डबल ऑफ ए थिंग। तो ये बहुत क्लियर है, इसके लिए आपको एग्जाम्पल की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है प्रीसीडेंट। प्रीसीडेंट मतलब क्या होता है? प्रीसीडेंट, प्रीसीड, जो पहले हो चुका हो, प्रीवियस एग्जाम्पल। जनरली कोर्ट वगैरह में यूज होता है ये वर्ड बहुत ज़्यादा। प्रीसीडेंट होता है प्रीवियस एग्जाम्पल, मिसाल या पूर्व उदाहरण। जैसे एक एग्जाम सेंटेंस देखिए, There are several precedents for promoting people who don't have formal qualifications. कुछ ऐसे पहले के उदाहरण हैं जहाँ पे कि लोगों के पास जो है फॉर्मल क्वालिफिकेशंस नहीं थे, लेकिन क्या हुआ था, उनको प्रमोट किया गया। तो ये जो प्रेसिडेंट्स होते हैं ये होते हैं अर्ली एग्जाम्पल्स, ठीक है, पहले के प्रीवियस एग्जाम्पल्स को आप कहते हो। जैसे कि देखो इस इमेज से आप समझने की कोशिश करना, ये जो है ये बंदा ये सॉलिसिटर के पास आया हुआ है, सॉलिसिटर के पास आया हुआ है, ये पूछ रहा है have you found a precedent, क्या आपको कोई कोई ऐसा चीज़ मिला, कोई ऐसा सबूत जो पहले आप प्रेसिडेंट का मतलब जो निकल के आता है उससे। तो ये बोल रहे हैं yes you did the same crime in 1974। ये जो 1974 में जो क्राइम किया था ये बिल्कुल क्या हो गया, पहले किया हुआ एक घटना है, ठीक है, तो ये प्रेसिडेंट हो गया, ये आज जो किया हुआ था उस घटना से, ठीक है, आज का घटना पहले ही दोहराया जा चुका है 1974 में, तो वो जो 1974 वाली घटना है वो प्रेसिडेंट हो गया। तो प्रेसिडेंट मतलब होता है प्रीवियस एग्जाम्पल, क्लियर है I think. Next देखिए प्रेसिडेंट से सिमिलर क्या हो जाता है, प्रेसिडेंट। ये तो आपको पता ही है, प्रेसिडेंट राष्ट्रपति को भी कहते हैं और अध्यक्ष को भी, किसी भी इंस्टीट्यूशन के हेड को भी आप कह देते हो प्रेसिडेंट। तो ये प्रेसिडेंट है, क्लियर है। नेक्स्ट जो वर्ड है वो क्या है, प्रोसिक्यूट। प्रोसिक्यूट का क्या मतलब होता है, आप कोई ऐसा कोर्ट वाला सीन देखे होगे कभी तो उसमें प्रोसिक्यूटर होता है। तो प्रोसिक्यूट जो वर्ब है उसका मतलब क्या है, टू ऑफिशियली चार्ज समवन, किसी के ऊपर कोई आरोप लगाना, अपराध या अभियोग लगाना, दोषारोपण करना। जैसे एक सेंटेंस देखो, you are likely to be prosecuted in the court for violation of rules, ठीक है, आपको क्या किया जा सकता है, आपके ऊपर आरोप लगाया जा सकता है, आपके ऊपर अभियोग लगाया जा सकता है, आपने जो रूल को वायलेट किया है उसके लिए, नियमों का जो उल्लंघन किया है उसके लिए आपके ऊपर आपको प्रोसिक्यूट किया जा सकता है। यानी कि प्रोसिक्यूट का मतलब होता है कोई भी मुकदमा चलाना किसी पे, प्रोसिक्यूट, ठीक है। तो प्रोसिक्यूट ये सीन आता है जब भी आप प्रोसिक्यूट के बारे में बात करते हो, आपको अदालत जाना पड़ता है, फेस करना पड़ता है वकील, जज और ढेर सारे सबूत और आपके खिलाफ जो चार्जेज हैं उन चीज़ों को, तो ये हो जाता है प्रोसिक्यूट। इससे ही सिमिलर वर्ड निकल के आता है, वो क्या होता है, परसिक्यूट। आप जब हिस्ट्री पढ़ोगे तो उसमें बहुत सारी ऐसी घटनाएँ आपको मिलेंगी विदेशी हिस्ट्री में, खास करके जहाँ परसिक्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, हत्याएँ, अत्याचार किया जाना, दमन किया जाना, तो सताना, किसी को दमन करना, ऑप्रेस करना, that is persecute. जैसे she was mercilessly persecuted for not bringing a car in dowry. Dowry में एक कार नहीं लाने के कारण, दहेज में एक कार नहीं लाने के कारण उसको क्या किया गया, बहुत ज़्यादा सताया गया उस लड़की को। सी लिखा हुआ है उस लड़की को। तो क्या हो गया ये परसिक्यूट मतलब सताना। परसिक्यूशन देखो यहाँ पे हो रहा है, लिखा हुआ भी है परसिक्यूट और किया भी जा रहा है परसिक्यूशन। यहाँ पे अत्याचार करना, मार दिया जाना, खत्म किया जाना। ईसा मसीह के साथ भी क्या किया था, परसिक्यूशन ही हुआ था, ठीक है। तो ये चीज़ है परसिक्यूट। तो प्रोसिक्यूट, परसिक्यूट क्लियर है। प्रोसिक्यूट मुकदमा चलाना, परसिक्यूट सताना, किसी पे अत्याचार करना, दमन करना, ऑपरेस करना।
चलिए नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। This is ordinance. काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को पढ़ना पड़ता होगा जब भी सुप्रीम कोर्ट में कुछ जाता है या फिर सरकार को कुछ नया चीज़ लाना पड़ता है, इमरजेंसी में कोई कानून लाना पड़ा तो उसको आप अध्यादेश कहते हो। जो छः महीने तक वैलिड रहता है, उसके बाद उसको कानून बन जाना होता है। तो इस टाइप की चीज़ें हैं तो वो ऑर्डिनेंस कहलाती है, अध्यादेश हम लोग कहते हैं। गवर्नमेंट ऑर्डर होता है एक, जैसे फटाक से कुछ कानून बनाना हो तो कानून बनाना एक लेंदी प्रोसेस है, तो सरकार इतनी देर के लिए क्या करती है, जब तक वो कानून बने अध्यादेश जारी कर देती है कि तब तक इसके हिसाब से चीज़ें होंगी। तो जैसे एक सेंटेंस देखो, the government has issued an ordinance against the people who do not pay the taxes on time. जो लोग टाइम पर टैक्स नहीं करते हैं, पे करते हैं, उनके लिए सरकार ने एक अध्यादेश जारी किया है, मतलब तुरंत से एक कानून पारित किया है जिसके तहत कि तुरंत वो इफेक्टिव हो जाएगा और लोगों के ऊपर वो इम्पोज कर दिया जाएगा। जैसे कि इस, इस सेंटेंस से देखिए ऑर्डिनेंस का मतलब क्लियर, क्लियर हो जाएगा कि एक ऑर्डिनेंस पास्ड हो गया, कैसा, stop attack on doctors, doctor पे अत्याचार हो रहा है, अटैक हो रहा है मान लीजिए, तो तुरंत से कानून पास किया गया, तो एक ऑर्डिनेंस पास हो गया जिसके तहत कि डॉक्टर पे अगर अटैक किया जाएगा तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। This is ordinance and the similar word is ordinance. What is ordinance? Ordinance का क्या मतलब होता है? आप सुने होंगे कि आ, सरकार ने हाल फिलहाल में कहाँ पे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री स्थापित की है, तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री और ऑर्डिनेंस दोनों में डिफरेंस है, प्रोनाउंसिएशन में भी, मतलब में भी। ऑर्डिनेंस is अध्यादेश एंड ऑर्डिनेंस is जो आपका एम्यूनिशन होता है, जो गन्स होते हैं, युद्ध सामग्री होते हैं, गोला बारूद, अस्त्र शस्त्र, उनको आप क्या कहते हो, ऑर्डिनेंस। जैसे कि there is an ordnance factory in Amethi, हाल फिलहाल में स्टैब्लिश किया गया ना, जो स्मृति ईरानी का लोकसभा क्षेत्र है। There is an ordnance factory in Amethi, Amethi में एक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री स्टैब्लिश किया गया। तो ये सारे युद्ध के जितने भी सामान होते हैं, ये गन्स हो गए, जितने भी मिसाइल्स हैं, जितने भी चीज़ हैं, आजकल तो आप न्यूज़ चैनल खोल दो आपको सारा ऑर्डिनेंस दिख जाएगा कि क्या क्या सर हमारे पास है, क्या क्या ओपोनेंट के पास है। तो ये होता है हमारा क्या, ऑर्डिनेंस, वो था ऑर्डिनेंस, ठीक है, क्लियर है ये चीज़। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है जेलस। जेलस क्या होता है? जेलस काफ़ी कॉमन है, आप सुनते ही पकड़ लोगे इसका मतलब क्या है, फुल ऑफ जेलसी, ईर्ष्या, किसी से बहुत ज़्यादा द्वेष होना, ईर्ष्या होना, that is jealousy. जैसे कि Aaron seems to get jealous whenever Sansa speaks to another boy. मतलब समझाने की ज़रूरत मेरे ख्याल से नहीं है, आपको इस इमेज से समझा देता हूँ मैं कि एरोन जो है वो जेलस हो जाता है कब, जब सैंसा किसी और लड़के को देख रही होती है। तो ये है जेलस, काफ़ी क्लियर है। एक और वर्ड इससे ही सिमिलर होता है, इसलिए मैंने इस वर्ड को इंक्लूड किया। जेलस तो काफ़ी कॉमन है ना, इससे सिमिलर जो वर्ड है वो क्या है, zealous, zeal, Z E A L, zeal. देखो ये word Z E A L O U S, यह है जील से बना है वर्ड जीलस। जील मतलब जील जो होता है जेड से प्रोनाउंस होता है, तो जील का मतलब होता है उत्साह। तो जीलस क्या हो जाएगा, कोई भी ऐसा बंदा जिस जो कि बहुत ज़्यादा उत्साहित है, तो उत्साही या ऊर्जावान के लिए आप जील, जीलस वर्ड यूज़ करते हो। My daughter is very zealous about her new appointment. नया जो अपॉइंटमेंट आया है उसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, बहुत ज़्यादा जीलस है, इंथुसियास्टिक है। जैसे देखो इमेज में सारे के सारे बंदे आए हुए हैं और सारे सारे काफ़ी एनर्जेटिक हैं, हॉलीडे मना रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक हैं। तो ये सारे वर्ड्स थे आपके लिए। फटाक से रिवाइज करते हैं इसको हम लोग।
पहला वर्ड था प्रोस्क्राइब, प्रेस्क्राइब का जस्ट उल्टा है। प्रोस्क्राइब मतलब होता है क्या, मना कर देना, आप नहीं पी सकते इसको ऑफिस में, तो ये हो गया प्रोस्क्राइब। नेक्स्ट वर्ड आया प्रेस्क्राइब। प्रेस्क्राइब मतलब होता है ये दवाई लीजिए, डॉक्टर के आपको प्रेस्क्रिप्शन देते हैं, तो ये हो गया आपको कुछ भी रिकमेंड किया जाना। Pare, P A R E, pare से याद रखिए, पेयर मतलब होता है ट्रिम करना, आप अपने नेल्स को ट्रिम करते रहिए। और सरकार ने बजट पैकेज को जो है ट्रिम कर दिया है, ट्रिम बैक कर दिया, सॉरी पेयर कर दिया है, पेयर बैक कर दिया, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि कम कर दिया है। सेम मतलब, मतलब है ट्रिम पेयर, तो ये अलग अलग सेंस में पेयर का आप यूज़ करेंगे। यहाँ देखिए ये पेयर किया जा रहा है, ट्रिम किया जा रहा है, ये पेयर तो आपको क्लियर ही है। ये है प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट का मतलब क्या होता है, जो पहले हुआ है, प्रेसिडेंट पूर्व उदाहरण, ठीक है। जैसे इस इमेज से आपको बताया था कि क्या आपको कोई प्रेसिडेंट मिला कि हाँ 1974 में आपने सेम यही केस, यही जो है घटना को अंजाम दिया था, आपने यही क्राइम किया था, तो ये जो क्राइम है ये अभी वाले क्राइम का क्या हो गया, प्रेसिडेंट हो गया, तो ये प्रेसिडेंट हो गया। प्रेसिडेंट क्लियर है। प्रोसिक्यूट, प्रोसिक्यूट मतलब क्या होता है, प्रोसिक्यूटर, अदालत, कोर्ट चले जाइए, वहाँ से क्या हो जाएगा, टू ऑफिशियली चार्ज समवन, किसी पे अभियोग लगाना। जैसे कि यहाँ पे ये सीन आपको जब भी याद आए, ये हो गया प्रोसिक्यूट। परसिक्यूट मतलब होता है किसी को सताना, मारना, उसका दमन करना, that is oppress करना, तो ये हो गया आपका परसिक्यूट। नेक्स्ट जो वर्ड है वो क्या है, ऑर्डिनेंस। ऑर्डिनेंस मतलब क्या होता है, सरकार के द्वारा पारित एक तुरंत बना कानून, जैसे कि यहाँ स्टॉप अटैक ऑन डॉक्टर्स, ये क्या है, एक ऑर्डिनेंस पास हो गया इस टाइप से। और ऑर्डिनेंस का मतलब क्या हो जाता है, ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस मतलब हो जाता है सीधे सीधे युद्ध सामग्री, जितने भी युद्ध की चीज़ें हैं वो सारी क्या हो जाएंगी, ऑर्डिनेंस की चीज़ें हो जाएंगी। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोला जाता है, मतलब कि वहाँ पे क्या बनेगा, असला बारूद ही सिर्फ बनेंगे। ये हो जाता है जेलस। जेलस का मतलब क्या होता है, जेलस का मतलब ये होता है, ये है जेलस आपका। उसके बाद जीलस, जीलस का मतलब क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक, ठीक है। सारे वर्ड्स हो गए revise. Thank you everyone for watching this video.